भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। हमेशा से जो हमारा मुद्दा होता है वो जन सामान्य से जुड़ा हुआ मुद्दा होता है और हर मुद्दे का एक पहलू होता है और हर मुद्दे का एक महत्व होता है। इसलिए हम समय समय पर हर एक जो विषय है वो ऐसा रखते हैं इसका सीधा सरोकार आम जनता से है और उसका महत्व इतना ज़रूरी है कि अगर उस पर हम ध्यान देंगे तो निश्चित रूप से कुछ बेहतर भी हो सकेगा और जो नुकसान लगातार हो रहा है, चाहे वो जान का हो चाहे माल का हो, उस पर भी एक लगाम कसी जा सकेगी। आज जो हमारा मुद्दा है वो आग है। आग यानी अग्नि। दोस्तों, आग बेहतर है जब खाना बनाती है, आग बेहतर है जब वो उद्योगों के काम आती है, आग बेहतर है जब वो बॉयलर के माध्यम से तमाम उद्योगों इंडस्ट्री में काम आती है, आग बेहतर है जब वो हाथ पैर सेकने के काम आती है, आग बेहतर है जब हम उसमें अपना खाना बनाते हैं, और आग बेहतर है जब उसके माध्यम से तमाम जो है उद्योग धंधे चलते हैं और तमाम लोगों की जी, जीविका उस आग पर चलती है। यानी बिना आग के कुछ भी संभव नहीं है। पर जो हमारा आज का मुद्दा है वो आग पर है, पर उसके जो दूसरे दुष्परिणाम है उस पर है। हालांकि आग का दुष्परिणाम तभी होता है जब वो अचानक लगती है और अनियंत्रित हो जाती है। अमूमन जो आग लग जो हम आग का उपयोग करते हैं वो अपने रसोई घरों में करते हैं, उद्योग धंधों में करते हैं और वहाँ पर नियंत्रण की स्थिति बनी रहती है। और जब अनियंत्रित होती है तब होता है आग का कहर, यानी आग से का हाहाकार मचता है और बड़ी संख्या में लोगों की जान जाती है। और जब बॉयलर फटता है तब भी लोगों की जान जाती है, जब रिहायशी इलाकों में आग लगती तब भी लोगों की जान जाती है, और जब यही आग जंगल में लग जाती है तो वहाँ पर बड़ी संख्या में जो पेड़ होते हैं वो जल जाते हैं, जो वहाँ के पशु पक्षी होते हैं उनको नुकसान पहुँचता है। और साथ ही साथ उस आग से जो वातावरण खराब होता है, जो जलवायु खराब होती है, उसका खामियाजा भी आम जनता भुगतती है जब वो आग किसी रिहायशी इलाके के आसपास के जंगल में लगती है। खैर, अगर हम आग की बात करें तो यहाँ पर आग का तांडव लगातार देखा जा रहा है। और आग के तांडव की अगर हम बात करेंगे तो हमारे देश में प्रतिदिन एक जो आंकड़ा है, एक रिपोर्ट के मुताबिक प्रतिदिन 35 लोगों की जान आग से चली जाती है। जी हाँ, जो 35 लोगों की जान जाती है आग से, अगर इसका हम एक साल का आंकड़ा निकालें तो लगभग लगभग दो बारह हजार सात सौ पचहत्तर, यानी लगभग पौने तेरह हजार लोगों की जान आग से चली जाती है साल भर में। और ये आग के मामले होते कौन से हैं? ये आग के मामले वही होते हैं जो कभी बार रस, रसोई घर में भी हो जाती है, कई बार सिलेंडर फटने से भी लगती है, कई बार रिहायशी बिल्डिंगों में लगती है, कई बार उद्योग धंधों में लगती है, कई बार फैक्ट्रियों में लगती है, कई बार पटाखा फैक्ट्री में लगती है और कई बार ये जंगलों में लगती है। हालांकि जंगलों की आग के नुकसान के जो मायने हैं वो कम है, क्योंकि जंगलों में लोग निवास नहीं करते हैं। पर जब ये आग रिहायशी इलाकों में लगती है, बिल्डिंगों में लगती है, फैक्ट्रियों में लगती है, तो वहाँ पर होता है मौत का नंगा नाच। यानी जब वहाँ पर मौत नाचती है तो वहाँ बड़ी संख्या में लोग मारे जाते हैं। अभी हाल का ही मामला दिल्ली के मुंडका इलाके का है, जहाँ पर एक फैक्ट्री में आग लगी और बड़ी संख्या में वहाँ पर लोग उससे हताहत हुए और 27 लोग उस मामले में जिंदा जल गए और 12 लोगों की हालत अभी भी गंभीर है। हालांकि आग के मामले दिल्ली ही नहीं पूरे देश भर में है। दिल्ली में अभी मार्च 2022 में भी गोकुलपुरी में आग लगी थी, वहाँ भी कई बड़ी संख्या में लोग मरे मारे गए थे। इसके अलावा इंदौर में भी आग लगी थी। उपहार सिनेमा को कोई भूलना नहीं चाहेगा, उपहार सिनेमा कांड जो हुआ था। तो मुंबई में आग की बात कर ले, मुंबई में आग लगी थी, इंदौर में आग लगी थी। तो आग के मामले हैं ये केवल देश की राजधानी दिल्ली में नहीं है, इससे सभी लोग चकित हैं और तमाम बातों के बावजूद अब तक जो ये मामले हैं उनमें कमी नहीं आ रही। मैंने आपको आंकड़ा बताया कि एक रिपोर्ट के मुताबिक 35 लोग प्रतिदिन आग से मारे जाते हैं, आग लगने से, चाहे वो रसोई घर में हो, चाहे घर में हो, चाहे दुकान में हो, चाहे फैक्ट्री में हो, चाहे रिहायशी बिल्डिंगों में हो, कुल मिला के लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ती है, क्योंकि आग का विकल्प कोई नहीं हो पाता। जब आग लगती है तो उससे केवल और केवल जनहानि होती है और जिसके खामियाजा भुगतती है आम जनता। आग लगती क्यों है? बस जाहिर सी बात है, जहां पर ऑक्सीजन का स्तर कम हो जाता है वहां पर आग पकड़ जाती है, जहां पर शॉर्ट सर्किट होता है वहां आग पकड़ जाती है। शॉर्ट सर्किट अमूमन घर में भी हो जाता है, पर आग इसलिए नहीं पकड़ती है क्योंकि वहां पर खुला होता है, ऑक्सीजन का आदान प्रदान होता है। पर जहां बंद कमरे होते हैं, जहां बंद बिल्डिंगें होती हैं, बंद फैक्ट्री होती है, जहां पर कि आग निकलने का यानी धुआं निकलने का साधन नहीं होता है, जहां पर लोग बड़ी संख्या में काम करते हैं, जगह नहीं होती है, और जब वहां शॉर्ट सर्किट होता है, जहां पर बड़ी संख्या में माल रखा रहता है, तो वहां पर एक ही बात होती है, वो होती है आग का तांडव, और तांडव के कारण बड़ी संख्या में वहां पर जनहानि होती है। अमूमन जो गर्मी का समय जो होता है वो जलवायु परिवर्तन का समय होता है, और गर्मी के समय प्रचंड गर्मी के चलते भी आग के मामले लगातार आते रहते हैं, चाहे फैक्ट्री में आग लगे हो, चाहे दुकान में आग लगे, शॉर्ट सर्किट में आग लगे, क्योंकि गर्मी में जिस तरह से जब चीज़ें गर्म रहती हैं तो उससे आग के मामले लगातार बनते हैं और उसके कारण लोगों की मृत्यु भी होती है। मैंने आपको बताया अभी हाल में ही मुंडका में जो फैक्ट्री थी वहाँ पर तीन मंजिला इमारत थी, वहाँ पर 27 लोग जिंदा जल गए। और सबसे बड़ी बात है, इतने बड़े समृद्धशाली देश होने के मुताबिक, यानी देश की 140 करोड़ की आबादी, और फायर स्टेशन सैंतीस सौ। कोई अचरज भरा लग रहा है। अचरज भरा इसलिए लग रहा है क्योंकि फायर स्टेशन हमारे देश में मानक के अनुसार है ही नहीं। मांग के अनुसार लगभग लगभग आठ हजार पाँच सौ फायर स्टेशन होना चाहिए, जो आज की मांग है, पर उतने फायर स्टेशन देश में है नहीं। तो इस दिशा में भी काम करना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब तक हम लोग फायर स्टेशन नहीं बढ़ाएंगे, अगर हम कर्मचारी की बात करें तो अब तक देश में केवल और केवल साठ हजार के लगभग फायर कर्मचारी हैं जो कि आग बुझाने के लिए जाते हैं, काम करते हैं। उनको हम फायरमैन भी कहते हैं, जो जाते हैं वहाँ पर आग को रोकते हैं। और जिस तरह से हम देख रहे हैं कि लगातार आग के चलते लोगों की जान जा रही है, पर अब भी हम नहीं चेत रहे हैं। चेतना यानी मानक के प्रति, मानक के प्रति चेतना नहीं जागती है। मानक बनाए जाते हैं, चाहे वो फैक्ट्री हो, चाहे दुकान हो, चाहे बिल्डिंग हो, चाहे इमारत हो, चाहे हॉस्पिटल हो, चाहे होटल हो, सबके मानक है और सबको बिल्डिंग बनाने की, शुरू करने की अनुमति देने से पहले वहाँ पर जो आग के मानक तय किए जाते हैं और जो अग्निशमन मंत्रालय जो विभाग है वो उस फैक्ट्री, उस अस्पताल, उस दुकान, उस होटल, उस हॉस्पिटल को एनओसी देता है, यानी कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, यानी कि आपके जो मानक हैं वो पर्याप्त है और अब आप इस हॉस्पिटल को शुरू कर सकते हैं, होटल को शुरू कर सकते हैं। पर इसके बावजूद हम देखते हैं लगातार कि जो मानक हैं उन मानकों का पालन तो होता है, पर मानक का पालन कितने किए जाते हैं ये भी चर्चा का विषय है, क्योंकि मानक बनाए जाते हैं पर उनका पालन नहीं होता। और अगर फायर एक्सटिंग्विशर जो कि आग बुझाने के लिए लगाए जाते हैं उनकी संख्या कितनी होनी चाहिए, और अगर वहाँ लगे हैं तो कितने लगे हैं, प्रत्येक तल पे लगे हैं कि नहीं लगे हैं, उनमें गैस है कि नहीं है जो कि आग बुझाती है। इसके अलावा जो उन फायर एक्सटिंग्विशर को चला पाए ऐसा ट्रेंड कर्मचारी हर शिफ्ट में वहाँ पर है कि नहीं है। ये तमाम मानक है जो कि अग्निशमन विभाग द्वारा निर्देशित किया जाते हैं, पर इन मानक का उपयोग नहीं होता है, ना ही मानक का फॉलोअप होता है, ना ही मानक का अनुपालन होता है। और जिसका खामियाजा भुगतते हैं जब उस होटल, उस हॉस्पिटल, उस फैक्ट्री, उस दुकान, उस घर में कोई घटना होती है, तब केवल और केवल जान जाती है और इन गलतियों की सजा जान की कीमत देकर चुकानी पड़ती है। उसके बावजूद लगातार हम देख रहे हैं कि जो गवर्नमेंट है वो आदेश देती है, पर जो अधिकारी हैं, अधिकारी उन मामलों में बहुत ध्यान नहीं देते हैं और एक लचीले स्वभाव के कारण, लचीली व्यवस्था के कारण वहाँ पर जब कोई मामला होता है, आग लगती है, तो केवल और केवल होती है जनहानि, ऐसी हानि जिसकी पूर्ति संभव करना फिलहाल मानव के बस में नहीं है।
साथ ही साथ हम लगातार इस ये बात और देखते हैं कि जो मानक हैं उन मानक की एक रिपोर्ट होती है जो कि मासिक और छमाही होनी चाहिए। अधिकारी हैं उनको लगातार ऐसी जगहों पर जाना चाहिए, एक ऑडिट रिपोर्ट होनी चाहिए, पर ऑडिट रिपोर्ट अपने आप में करके इंटरनली रूप से भेज दी जाती है और केवल और केवल मानकों के अनुपालन के आधार पर केवल नोटिस भेजा जाता है और नोटिस का जवाब होटल, हॉस्पिटल, फैक्ट्री, कर्मचारी, दुकान विभाग को भेज देता है और विभाग उस मानक की कॉपी को लगा के, उस जवाब की कॉपी को लगा के उस फाइल को, उस नोटिस को क्लोज कर देता है। यानी आप गए नहीं, वो आपने बता दिया कि हमारे सब दुरुस्त है। और दुरुस्तीकरण की जब बात आती है, जब वहां पर आग लगती है और जब लोग वहां पर हताहत होते हैं, उसके बाद शुरू होता है जांच का खेल। जांच होगी, रिपोर्ट आएगी, रिपोर्ट के बाद कार्रवाई होगी और जो लोग जल के मर गए हैं उनको मुआवजा दे दिया जाएगा। जैसे कि अभी मुंडका में जो घटना हुई है उस पर जो मृत लोग हैं, जिनकी मृत्यु हो गई है, उनको दो दो लाख का मुआवजा प्रधानमंत्री राहत कोष से, और जो घायल है उनको पचास पचास हजार का जो मुआवजा है वो दिया गया है। तो केवल मुआवजा देना ही इस क्षतिपूर्ति है घटनाओं की। यहाँ पर काम कौन करेगा, यहाँ पर व्यवस्थाएं कौन बनाएगा, यहाँ पर मानक है उनका अनुपालन कौन कराएगा? ये अनुपालन की जिम्मेदारी सरकार की भी है और ये अनुपालन की जिम्मेदारी अधिकारियों की भी है। आपको पता होना चाहिए कि हमारे देश में कितने फायर स्टेशन हैं, आपको पता होना चाहिए कितने मानक के अनुसार माने जाने वाले हैं, कितने फायर स्टेशन होना चाहिए, क्योंकि हमारे देश की आबादी लगातार बढ़ रही है और ये आबादी 135 करोड़ नहीं 140 करोड़ के लगभग पहुंच चुकी है। लोग बोलते जरूर हैं 135 करोड़ 137 करोड़, पर ये आबादी जो आज की है वो 140 करोड़ के लगभग है। तो इस आबादी के मुताबिक आपको देखना पड़ेगा कि कितने फायर स्टेशन होना चाहिए। साठ हजार कर्मचारी हैं तो उससे काम नहीं चलने वाला है देश में। और साथ ही साथ जो दमकल विभाग है उसका रिस्पॉन्स टाइम भी देखना चाहिए कि दमकल विभाग का जो रिस्पॉन्स टाइम है वो जो ग्रामीण इलाकों में वो 20 मिनट के लगभग होना होता है और जो शहरी इलाकों हैं उन्होंने 8 मिनट के लगभग होता है, पर 8 मिनट में दमकल अमूमन पहुंच नहीं पाती है क्योंकि व्यवस्थाएं कम है, गाड़ियां कम हैं, लोग कम हैं। जब लोग कम होंगे तो कितनी गाड़ियां, अगर एक दिन में चार स्थानों पर आग लग जाए तो निश्चित रूप से उन चारों स्थानों पर समय पर दमकल पहुंचना संभव ही नहीं है, क्योंकि उतने फायर स्टेशन भी नहीं है, ना उतने हमारे पास कर्मचारी हैं और इस तरफ कोई ध्यान भी नहीं देता है। आज मेरा चर्चा का विषय इसीलिए आग का कहर रखा गया कि हम लगातार देख रहे हैं कि देश में आग लगने के मामले बढ़ते जा रहे हैं और जंगलों की आग भी इसमें छूती नहीं है। अगर हम जंगलों की आग की बात करें तो 2018 से लेकर 2021 तक लगभग लगभग साढ़े छः लाख आग के मामले जंगलों के आ चुके हैं और ये मामले आंध्र प्रदेश के भी हैं, असम के भी हैं, उड़ीसा के भी हैं, पश्चिम बंगाल के भी हैं, महाराष्ट्र के भी हैं और छत्तीसगढ़ के भी हैं।
यहाँ पर तमाम बिंदुओं पर काम करना पड़ेगा। अमूमन अगर जंगल की आग की बात करें, अगर रिहायशी इलाके से जंगल की आग की बात करते हैं तो जंगल में आग वहीं लगती है जहां पर कि सूखा पड़ता है, यानी जहां पर पेड़ सूख जाते हैं, जहां पर हरियाली नहीं होती है, जहां पर मिट्टी में नमी नहीं होती है, जहां पर पेड़ पे पत्तियां नहीं होती हैं, डंठल सूखे होते, तने सूखे होते हैं, हरियाली बिल्कुल सूख जाती है, पत्तियां सूख जाती हैं, तो वहाँ पर आग का कहर बहुत तेज़ी से बढ़ता है। और यही मामले मैंने आपको बताया, जो अभी आपको मामले मैंने आपको बताया है, सी ई डब्ल्यू के मुताबिक साढ़े छः लाख से ज़्यादा मामले हैं देश भर में पिछले 2018 से लेकर 21 तक, यानी पिछले चार साल के मामलों की बात करें तो। और हालांकि पता नहीं चलता है, आग लगती है, कम लगती है, ज़्यादा लगती है, हताहत नहीं होता है, क्योंकि जब जनहानि होती तब उस तरह हम ध्यान देते हैं। पर अगर पशु पक्षी की हानि भी हो रही है तो भी वो हमारे एनवायरनमेंट यानी हमारे तंत्र की ही हानि है। अगर पशु भी परेशान है तो भी हानि है, पक्षी भी जल के मर रहे हैं तो भी हानि है, अगर खलिहानों में आग लग रही तो भी हानि है। और जब आग लगती है तो जब जो जंगलों के पशु पक्षी हैं वो निश्चित रूप से अपना बचाव करेंगे, क्योंकि कुदरत उनको बचाव का एक मौका देती है और वो रिहायशी इलाकों की तरफ भागते हैं। जैसा कि हमेशा सुनने में आता है कि वहाँ पर चीता निकल आया, गुलबदार निकल आया, शेर निकल आया। भाई हर आदमी को अपनी जान बचाना है, और जब तंत्र बिगड़ता है तो जो पशु पक्षी हैं वो भी अपनी जान बचाने के लिए रिहायशी इलाकों की तरफ गमन कर लेते हैं, चले जाते हैं। तो यहाँ पर जो मुद्दा है वो जंगली आग का भी है, जंगल में आग लग रही है तो उसके लिए भी हमको तमाम व्यवस्थाएं ऐसी रखनी पड़ेंगी। जिन राज्यों की हम बात कर रहे हैं कि अगर उन राज्यों में हमेशा से आग लगती आ रही है, जंगलों में आग लगती है, तो हमें उन राज्यों में पानी की व्यवस्था को दुरुस्त करना होगा। जब हम पानी की व्यवस्था को दुरुस्त करेंगे तो निश्चित रूप से ही वहां पर जो आग के मामले वो कम होंगे। जब नमी रहेगी, जब पेड़ पत्ते रहेंगे, जब तनों में पानी रहेगा, मिट्टी में नमी रहेगी, तो निश्चित रूप से ही आग के जो मामले हैं वो कम से कम आएंगे। और अगर वहाँ पर सूखा पड़ा रहेगा, लगातार सूखा पड़ेगा, मिट्टी में सूखापन रहेगा, पेड़ पौधे सूखे रहेंगे, तो वहाँ पर आग के मामले आएंगे और ये हमारे पारिस्थितिक तंत्र के लिए यानी हमारे पर्यावरण के लिए बहुत नुकसानदेह है। कि जब आग लगती है, धुआं उठता है, तो कहीं ना कहीं उसका असर हमारे वायुमंडल पर पड़ता है, जिसका हम लगातार देख रहे हैं प्रदूषण भी लगातार बढ़ता जा रहा है। ये प्रदूषण केवल और केवल गाड़ियों से नहीं बढ़ता है, केवल फैक्ट्री से नहीं बढ़ता है। अगर जंगल में भी आग लगती है तो वहाँ के धुएं से भी प्रदूषण पर प्रभाव पड़ता है और प्रदूषण उससे भी बढ़ता है। जैसे कि हम लगातार देखते हैं जब पराली जलाई जाती है तो पराली का जो धुआं होता है उससे भी धुंध सी छा जाती है और लगातार हम देखते हैं कि पराली जलाने के मामलों में एफआईआर भी दर्ज कराई गई, रोका गया, पर कहीं ना कहीं इन मामलों में रोक जो है वो कम लग पाती है। तो जो मेरा मानना यह है कि अगर आप जलवायु परिवर्तन को देखते हैं, हमेशा गर्मी पड़नी है भारतीय उपमहाद्वीप पे, यहाँ के उत्तर भारत में खास तौर से गर्मी पड़ती है और यहाँ पर गर्मी प्रचंड पड़ती है कि अगर आप गर्मी की बात करें तो यहाँ पर लगभग लगभग ग्यारह महीने गर्मी रहती है। एक महीना ऐसा रहता है जहाँ पर ठंडक का माहौल रहता है, ठंडी रहती है, पर यहाँ पर दस से ग्यारह महीने गर्मी का माहौल रहता है। महाराष्ट्र की बात करें वहाँ पर हमेशा गर्मी रहती है, जो साउथ की बात करें वहाँ हमेशा गर्मी रहती है। तो जो गर्मी है वो हमेशा भारतीय उपमहाद्वीप में बनी रहती है और ऐसी गर्मी के मौसम में अगर आपको जलवायु परिवर्तन को दुरुस्त रखना है, आग के मामले कम करने हैं, तो आपको ऐसी जो राज्य है जहाँ पर आग के मामले सर्वाधिक आते हैं, लाखों की संख्या में इनकी गिनती होती है, वहाँ पर आपको जलवायु को दुरुस्त करना होगा और दुरुस्त करना होगा वहाँ की पानी व्यवस्था को। जब वहाँ पर सिंचाई की व्यवस्था को बेहतर करेंगे, जब वहाँ के जंगल में नमी रहेगी, जब वहाँ फूल पत्ते उगेंगे, वहाँ पर जब हरियाली रहेगी, तो निश्चित रूप से आग के मामले कम रहेंगे। जैसे कि अगर हम इस तरफ देखें, दिल्ली साइड देखें, उत्तर प्रदेश साइड देखें, तो जंगल में आग के मामले कम आते हैं। पर इस तरफ अगर हम मामलों की बात करें तो रिहायशी इलाकों में आग के मामले बहुत आते हैं। दिल्ली में लगातार आग लगती रहती है, उत्तर प्रदेश में भी आग लगती है, मध्य प्रदेश में भी आग लगती है और बड़ी संख्या में लोगों की जान भी जाती है। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक विचार है कि अगर जंगल के लिए तो आपको एक अलग व्यवस्था बनानी पड़ेगी, और अगर रिहायशी इलाकों में आपको आग रोकनी है तो यहाँ पर आपको मानक दुरुस्त करने होंगे। अगर एनओसी दी जा रही किसी हॉस्पिटल, होटल की, किसी नर्सिंग होम की, किसी दुकान की, किसी फैक्ट्री की, तो उस एनओसी पर तमाम तरह से आपको बिंदु बनाने पड़ेंगे और चेक करने पड़ेंगे और समय समय पर वहां पर ऑडिट आपको खुद करनी होगी। ये नहीं आपने नोटिस भेजा तो वहां से जवाब आ गया, आपको स्वयं जाना पड़ेगा और वहां पर बिंदुवार आपको देखना पड़ेगा, निरीक्षण करना होगा कि अगर वहां पर गलती है तो उसको दुरुस्त किया जाए। अगर फायर एक्सटिंग्विशर लगे हैं तो अग्नि रोधी यंत्र वहां लगे हैं तो उनमें गैस है कि नहीं है, उनको चलाने के लिए स्किल्ड आदमी है कि नहीं है, उनको रोकने के लिए व्यवस्था है कि नहीं है, इमरजेंसी गेट है कि नहीं है, अगर आग बढ़ती है तो किस तरह उतरा जाए वो है कि नहीं है, दमकल टीम वहां पहुंचने में अगर समय लगता है तो किस तरह से बचाव किया जाए ये है कि नहीं है। तो तमाम बिंदु हैं जो कि आग के मानक के हिसाब से आग को रोकने के लिए बनाए गए हैं, पर इन बिंदुओं पर चर्चा नहीं होती है और जो जिम्मेदार अधिकारी हैं वो हीला बहाली करते हैं, उनकी हीला बहाली के चलते मौत का नंगा नाच होता है, तांडव करती है आग और बड़ी संख्या में जाती है लोगों की जान। तो इसलिए जो मानक है उनको पूरा करना है और साथ ही साथ हमको ये भी देखना है कि हमारे देश में तय मानक के हिसाब से फायर स्टेशन अगर है तो कितने हैं और कितने होने चाहिए। मैंने आपको बताया लगभग लगभग तीन हज़ार सात सौ फायर स्टेशन है और लगभग लगभग मानक के हिसाब से आठ हज़ार पाँच सौ होना चाहिए। मेरा मानना है भारत जैसे बड़े देश में जहाँ पर की घनी आबादी है वहाँ पर मानक होना चाहिए और मानक होना चाहिए स्टेशन के हिसाब से, मानक होना चाहिए आबादी के हिसाब से, मानक होना चाहिए वहाँ की व्यवस्था के हिसाब से, मानक होना चाहिए वहाँ की सड़क की व्यवस्थाओं के हिसाब से, और मानक होने चाहिए वहाँ के जो घनी आबादी है, लोग हैं, उसके हिसाब से अगर इंडस्ट्रियल एरिया है तो उसके अलग मानक होना चाहिए, अगर घनी आबादी है उसके अलग मानक होना चाहिए, अगर खुला एरिया है तो उसके अलग मानक होना चाहिए, और अगर जंगली एरिया है, सूखा एरिया है उसके अलग मानक होना चाहिए। उस हिसाब से फायर स्टेशन बनाए जाने चाहिए जिससे कि आग अपना तांडव ना कर सके और बड़ी संख्या में जनहानि ना हो सके। क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आग खत्म हो और आग के नुकसान कम हो और लोग को कम से कम अपनी जान बचानी गंवानी पड़े, लोग अपनी जान बचा पाएं, तो यहाँ पर आपको एक व्यवस्था देखनी पड़ेगी कि हमको जो मानक हैं उनका पालन करना होगा। और ये जिम्मेदारी केवल सरकार की नहीं है, ये जिम्मेदारी जनता की भी है। जब आपके क्षेत्र में कोई फैक्ट्री खुलती है, आपके क्षेत्र में कोई दुकान खुलती है, आपके क्षेत्र में कोई हॉस्पिटल खुलता है, आपके क्षेत्र में कोई होटल खुलता है, तो आपकी भी जिम्मेदारी है, नैतिक जिम्मेदारी है कि आप भी मालूम करें कि इस होटल में अग्निरोधक यंत्र है कि नहीं है, इस होटल में एनओसी दी गई कि नहीं दी गई है, इस होटल जो है आग के मानक पूरे करता है नहीं करता है, अगर यहाँ आग लगती किस तरह बचा जा सकता है। तो निश्चित रूप से यहाँ पर एक बात स्पष्ट कही जाती है कि अगर आपको आग से बचना है तो आग के लिए आपको व्यवस्थाएं लगानी पड़ेंगी, जो मानक है उनको पूरा करना पड़ेगा। अगर आप मानक पूरे नहीं करेंगे तो आप इस आग की घटनाओं से अपनी और अपनों की जान नहीं बचा पाएंगे। क्योंकि जनहानि, मैंने आपको बताया कि जनहानि ऐसी व्यवस्था है जिसकी क्षति क्षतिपूर्ति नहीं हो सकती है, क्योंकि मानव के बस में ये नहीं है कि आप अगर आपकी जान जाती है तो आप उसकी वापसी कर सकें, जान की वापसी नहीं है। इसलिए अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं एक ही बात कहना चाहूँगा कि सरकार की जिम्मेदारी भी है, अधिकारियों की जिम्मेदारी है, साथ जनता की भी जिम्मेदारी है कि आप भी सचेत रहें, आप भी जो शॉर्ट सर्किट जैसी व्यवस्थाएं हैं उसको दुरुस्त रखें, कंजूसी ना करें, जो सामान बिजली के लगाए बहुत दुरुस्त रखें, बिजली के सामान वाली जगह से भी दूरी बना के रखें, जगह सीमित हो तो कम से कम सामान भरें, क्योंकि गर्मी का मौसम हमेशा आग के मामले बढ़ते रहते हैं। और साथ ही साथ जो अग्निशमन विभाग के अधिकारी हैं, इनकी जो नैतिक जिम्मेदारी है कि जाएं, हर जगह जांच करें, और अगर फायर एनओसी दे रहे हैं तो उसकी बिंदुवार जांच करें, ऑडिट करें, और साथ ही साथ ये दुरुस्त करें कि अगर ये होटल हॉस्पिटल जो भी बना है इसमें अग्निरोधक यंत्र हैं, स्किल्ड आदमी है, अगर यहाँ पर कोई घटना होती है तो किस तरह इमरजेंसी गेट से निकला जा सकता है, किस तरह बचा जा सकता है, और किस तरह यहाँ पर कर्मचारी उस आग को दमकल विभाग की गाड़ी आने के पहले कुछ रोक, कुछ समय रोक सकते हैं, क्योंकि अगर हम कुछ समय रोक लेंगे तो निश्चित रूप से कुछ लोगों की जान बचाई जा सकेगी। तो आज की जो चर्चा थी वो इसलिए ज़रूरी थी कि अगर हम इस मामले पहल करेंगे और आग के मानक पूरे करेंगे निश्चित रूप से जो जनहानि है वो रोकी जा सकेगी। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। तब के मुझे यानी गौरव श्रीवास्तव को दीजिए अनुमति। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच।